चलिए आज हम बनाते हैं एक कप गेहूँ के आटे से मज़ेदार नाश्ता, जिसे बनाना बहुत आसान है। आप इस रेसिपी को पाँच से सात मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। एक परात में मैं लूँगी एक कप गेहूँ का आटा। इसमें मैं डालूँगी आधा छोटा चम्मच अजवाइन और आधा छोटा चम्मच नमक। अब इसमें मैं डालूँगी दो बड़ा चम्मच तेल मोइन के लिए और इन सभी चीज़ों को एक बार आप अच्छे तरीके से मिक्स कर दें ताकि आटे में अच्छे तरीके से मोइन मिक्स हो जाए। इनको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए सॉफ्ट आटा लगा कर रेडी करेंगे। जिस तरीके से रोटी के लिए आटा लगता है बिल्कुल उसी तरीके से लगा के रेडी करें और इसे ढक के छोड़ दें पाँच मिनट के लिए। जब तक आटा रेस्ट पे है तब तक हमें स्टफिंग्स तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ चार उबले हुए आलू ली हूँ, जिसको अच्छे तरीके से मैश कर लेना है। इसमें मैं डालूँगी एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच के करीब मैं यहाँ चिली फ्लेक्स डालूँगी। स्वाद अनुसार नमक डाल दे और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दे। गरम मसाला डालने से इसका एक फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इन सभी चीज़ों को एक बार हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। याद रहे इस स्टफिंग्स को बनाते समय आलू में एक भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। रेसिपी को बनाने के लिए हमें यहाँ एक घोल रेडी करना होगा, जिसके लिए मैं यहाँ चार बड़े चम्मच मैदा ली हूँ। थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम एक एकदम स्मूथ सा बैटर बना के रेडी करेंगे। ज़्यादा पतला भी नहीं, ज़्यादा गाढ़ा भी मत बनाइएगा, मीडियम घोल बना के हम रेडी करेंगे। तो देखिए अब पाँच मिनट हो गया है, आटा भी अच्छे तरीके से सेट हो गया है। तो एक बार हम इसे अच्छे तरीके से मसल लेंगे ताकि ये अच्छे तरीके से चिकना हो जाए। अब हम इसमें एक लोई बनाएंगे, तो लोई मीडियम साइज़ का ही बनाएंगे, यानी कि जितना हम रोटी के लिए लोई बनाते हैं उससे थोड़ा सा हमें हमें यहाँ इसे बड़ा बनाना होगा। बड़ा रोटी नहीं बेल पाते हैं तो जिस तरीके से आप रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से बना के रेडी कीजिएगा। तो इसमें लगा लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा और एक बड़ी सी रोटी बना के हम यहाँ रेडी करेंगे। बीच में रख देंगे हम यहाँ स्टफिंग्स और स्टफिंग्स को चारों तरफ अच्छे तरीके से फैलाएंगे। अगर चम्मच की मदद से आप ना फैला पाएँ तो मेरे तरह से यहाँ हाथ से फैला के इसे रेडी कीजिएगा। बट यहाँ कोशिश कीजिएगा कि आलू के स्टफिंग्स एकदम पतली सी लेयर लगे। तो देखिए अभी इसमें अच्छे तरीके से लेयर लगाने के बाद हम कुछ इस तरीके से इसे रोल कर देंगे। रोल करते समय इसे अच्छे तरीके से पैक कर देते हैं कि बिल्कुल भी ये खुले नहीं। एकदम टाइट सा रोल बना के रेडी करें और चारों तरफ अच्छे तरीके से चिपका दे। अब एक बेलन की मदद से एकदम हल्के हाथों से इसे हम बेल देंगे ताकि आलू के स्टफिंग चारों तरफ अच्छे तरीके से फैल जाए। अब मैं इसे इस तरीके से कर लूँगी और इसके हम थोड़े पतले पतले से कट लगाएंगे। इस रेसिपी को कितना चौड़ा या फिर पतला बनाना है उसके हिसाब से आप यहाँ कट लगाएं। तो जिस तरीके से मैं कट लगा रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से आप कट लगा के रेडी कर लीजिएगा। एक कप गेहूं के आटे से करीबन पंद्रह से बीस आप इस रेसिपी को बना के रेडी कर सकते हैं। कट लगाने के बाद इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए।
फ्राई करने के लिए गैस पर रखे तेल को गर्म होने के लिए तेल मीडियम गर्म होना चाहिए। और जो हम घोल बनाए थे उसको हम इस घोल में हमें डालना होगा एक आटे वाला पीस और जो फोग वाले चम्मच होते हैं ना, बस उसी की मदद से हम इसमें तेल में डाल देंगे। जब फोग वाले चम्मच से आप डालिएगा ना तो थोड़ा सा भी मैदा का बैटर तेल में नहीं जाता है तो आसानी तरीके से आप इसे डाल सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ एक बार में चार डाली हूँ और गैस का फ्लेम मीडियम करते हुए हमें इसके इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। बस गैस का फ्लेम मीडियम रखिए और मीडियम फ्लेम पे इसे उलटते पुलटते हम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे, जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए और ये काफ़ी क्रिस्पी बनता है। तो देखिए जब इस कलर का आ जाए तो हम इसे एक बार और अच्छे तरीके से पलट देंगे और इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। वेज को फ्राई करने में आपको पाँच से सात मिनट लग जाता है क्योंकि इसे हम काफ़ी क्रिस्पी बनाते हैं। तो रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। देखिए इसी तरीके से मैं सभी को फ्राई कर ली हूँ। तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर वालों की ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी।